नमस्कार दोस्तों, देखा जाए तो ऋतिक रोशन के फैंस के लिए बहुत तगड़ी गुड न्यूज़ निकल करके सामने आ रही है, क्योंकि ऋतिक रोशन की Movie WAR-2 का अनाउंसमेंट कर दिया गया है। और देखा जाए ये भी स्पाई यूनिवर्स का हिस्सा है, जैसे कि पठान और टाइगर। आपने देखा ही होगा कि पठान Movie में जिस तरीके से टाइगर यानी कि सलमान भाई की एंट्री कराई गई थी और उस Movie ने ताबड़तोड़ कमाई करके एक हजार करोड़ रुपए का Collection कर डाला था वर्ल्ड वाइड के मामले में। तो अब देखने वाली बात होगी कि जो WAR-2 Hrithik Roshan की आ रही है, क्या इसमें सलमान खान की तो एंट्री होनी तय है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और ये भी बताया जा रहा है कि इसकी जो कहानी होगी WAR-2 के, वो टाइगर 3 की कहानी को आगे बढ़ाएगी। यानी कि WAR-2 में सलमान खान की तो एंट्री पक्की है, है और साथ में क्या शाहरुख खान की किस तरीके से एंट्री कराएंगे, देखने वाली बात होगी दोस्तों। वहीं अब बात करें, देखा जाए तो जहां वार Movie जब रिलीज हुई थी तो इसने पहले ही दिन 50 करोड़ रुपए का Collection कर डाला था और इस Movie में थे ऋतिक रोशन के साथ टाइगर श्रॉफ। अब देखना है कि क्या टाइगर श्रॉफ WAR-2 में भी नजर आएंगे कि नहीं, लेकिन मेकर्स का जो दिमाग है वो बिल्कुल ही अलग दौड़ रहा है। उन्होंने टाइगर श्रॉफ को तो छोड़िए, फिल्म का डायरेक्टर भी बदल दिया है। अब WAR-2 को डायरेक्ट करेंगे अयान मुखर्जी। और दोस्तों अयान मुखर्जी को आप इतने हल्के में मत लीजिएगा, क्योंकि उन्होंने जितनी भी Movie डायरेक्ट करी है आज तक कोई भी Movie फ्लॉप नहीं हुई है। चाहे ले लीजिए ये जवानी है दीवानी, चाहे वेकअप सिड ले लीजिए, और चाहे हाल ही में रिलीज हुई ब्रह्मास्त्र Movie ले लीजिए, ये तीनों की तीनों Movie देखा जाए सुपर हिट थी। और ब्रह्मास्त्र ने तो रिकॉर्ड कमाई करी थी, 400 करोड़ रुपए कमा डाले थे दोस्तों। तो देखा जाए अभी तक जहां अयान मुखर्जी और रणबीर कपूर की जोड़ी सुपर डुपर हिट थी, तो क्या अब अयान मुखर्जी ऋतिक रोशन के साथ भी वही कारनामा कर पाएंगे कि नहीं, ये देखने वाली बात होगी। वैसे भी ये एक्शन Movie होने वाली है और ऋतिक रोशन बहुत ही ज़बरदस्त है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है ये जो WAR-2 Movie है, क्या ये पठान Movie का रिकॉर्ड तोड़ पाएगी कि नहीं 1000 करोड़ का? कमेंट में हमें ज़रूर बताएं, क्योंकि इस Movie में होगी सलमान खान यानी कि टाइगर की एंट्री और हो सकता है कि पठान की भी इसमें एंट्री हो जाए। तो दोस्तों अब आप बताइए कि ये Movie कितनी बड़ी होएगी और ये Movie कितना Collection करेगी। दोस्तों हम आपके लिए ऐसी video बनाते रहेंगे। मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय। Video अच्छी हो तो video को like कर दीजिएगा और चैनल को subscribe कर दीजिएगा।